Hello friend, welcome to online fishery. स्वागत है आपका Online Free Study में। तो फ्रेंड्स, RRC GROUP D का 6 अक्टूबर का सेकेंड सॉरी फर्स्ट शिफ्ट जो है वो ख़त्म हो गया है और इस फर्स्ट शिफ्ट में लगभग हमें आ, बहुत सारे क्वेश्चन मिले हैं जो रियल क्वेश्चन है। ओके, और सभी से ये कहूँगा कि ये वाली जो शिफ्ट थी, फर्स्ट शिफ्ट थी, इसमें आप लोगों को जितने भी स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया है उन लोगों को पता होगा कैसा क्वेश्चन पेपर आया था, क्या क्वेश्चन आया था। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो करंट में चल रहा है, ओके, जैसे कि अब त्यौहार आ रहे हैं, ओके, तो राम भगवान से आज से तीन चार दिन पहले भी एक प्रश्न पूछा गया था, ओके, विजयदशमी से लेकर लक्ष्मी माता से लेकर पूछा गया था। तो प्लीज़ उस टॉपिक को थोड़ा सा पढ़ लीजिए क्योंकि एक प्रश्न आपके लिए वहाँ से आ ही रहा है। ओके, तो ध्यान रखें कि करंट में क्या चल रहा है वो भी पढ़ना है। ओके, और 2021 का करंट अफेयर स्टूडेंट ने बताया, 2021 का करंट अफेयर आया है, याद रखेंगे करंट अफेयर के तीन क्वेश्चन 2021 के आए हैं। अगर हम बायोलॉजी की बात करें, मैं क्वेश्चन बताऊंगा आपको लोगों को, ठीक है, मैं क्वेश्चन बताऊंगा, आगे बहुत सारे क्वेश्चन हमारे पास हैं। बायोलॉजी की बात करूं तो बायोलॉजी में जो चित्र है, ओके, चित्र की बात करें, चित्र बेस्ड जो क्वेश्चन है वो आए हुए हैं। ओके, याद रखें वहाँ से तीन क्वेश्चन आए हुए हैं। केमिस्ट्री से अगर बात करें तो मात्र और मात्र दो क्वेश्चन यहाँ पर आए हैं। फिजिक्स से अगर बात करें, फिजिक्स से वहीं से फिर से बात करें तो चार क्वेश्चन वहाँ पर फिजिक्स के दिए हुए हैं। ओके, जिसमें से एक न्यूमेरिकल भी है। और ये वाला सबसे ज़्यादा टफ जो सेक्शन उन्होंने बना दिया है वो बनाया बायोलॉजी का। बायोलॉजी का एक क्वेश्चन मैं मानूंगा थोड़ा ईजी था, बाकी कठिन था। ओके, क्योंकि चित्र जो है बनाए हुए थे, फिगर्स जो है बनाए हुए थे, पूछ बताया गया था यहाँ से क्या है, ऐसे क्या है, बाकी चीज़ें। ओके, तो फ्रेंड ये सारी चीज़ें या वीडियो या इसकी जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाती है। अगर आपको नहीं क्या नहीं मिला है टेलीग्राम ग्रुप तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा, Online Free Study करके वहाँ से जाकर आप टेलीग्राम पर वीडियो या पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो पहला क्वेश्चन जो था वो पहला क्वेश्चन ये आया था कि औद्योगिक क्रांति किस पंचवर्षीय योजना में आई। तो याद रखेंगे पंचवर्षीय योजना पाँच वर्ष की होती है, ये उन्नीस सौ इक्यावन से स्टार्ट हुई थी, पाँच वर्ष से होती है तो छप्पन में पहली, इक्यावन से लेकर छप्पन पहली थी। इसे कृषि प्रधा ओके प्राथमिकता मिली थी, याद रखेंगे। और याद रखेंगे आपको ध्यान रखना है कि एक, एक आपका उन्नीस सौ चौंसठ तक जो है जवाहरलाल नेहरू जो थे हमारे प्रधानमंत्री थे। तो पहली पंचवर्षीय योजना जो कृषि के लिए थी, दूसरी थी औद्योगिक क्रांति के लिए। किसके लिए थी? औद्योगिक क्रांति के लिए। ओके, इसी प्रकार आपसे बहुत सारी क्रांतियां पूछी जाएंगी, याद रखेंगे। ओके, तो यहाँ पर आपसे पहली पूछ नहीं पूछी गई, दूसरी पूछी गई औद्योगिक क्रांति। इसका मतलब क्या, औद्योगिक क्रांति क्यों पूछ रहा है? क्योंकि इंडिया में अभी औद्योगिक क्रांति ही चल रही है एक तरीके से, पंचवर्षीय योजनाएं जरूर खत्म हो गई हैं लेकिन औद्योगिक क्रांति चल रही है, मेक इन इंडिया का टाइम चल रहा है, इसलिए ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। ध्यान रखें कि चीज़ें वही पूछी जा रही जो आपके आसपास चल रही हैं। ओके, वहीं से आपसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं जो आपके आसपास हैं। ओके, दूसरा पूछा गया भवानी नदी किस नदी की सहायक नदी है? तो पहले तो याद रखेंगे भवानी नदी जो है कावेरी की सहायक नदी है, ओके, और ये बंगाली खाड़ी में जाकर जो है गिर जाती है, ओके। और कावेरी नदी की बात करें तो कावेरी नदी का सिम, सिमसा, हेमावती, भवानी, ये जो है इसकी क्या है, सहायक नदी है। अब मुझे बताना है कावेरी नदी का उद्गम स्थल और कावेरी नदी की जो है आ, लंबाई कितनी है, वो मुझे कमेंट करके आप प्लीज़ बताइएगा कितनी क्या है, ओके। अगला क्वेश्चन है मेजर ध्यानचंद जो पुरस्कार है वो किसे दिया गया 2021 में? 2022 का अभी तक नहीं दिया गया, 2021 में दिया गया। अब याद रखेंगे यहाँ पर थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है, यहाँ पर जो है 12 लोगों को जो है मेजर ध्यानचंद जो है पुरस्कार दिया गया, याद रखेंगे। और उसमें से कुछ ऑप्शन दिए थे तो स्टूडेंट ने कहा मैरी कॉम दिया था, नीरज चोपड़ा दिया था, तो बिल्कुल सही था। नीरज चोपड़ा जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। अगर 12 लोगों में बात करें नीरज चोपड़ा को मिला, रवि कुमार को मिला, लवलीना को मिला, ओके, पी आर श्रीजेश को मिला, अवनी को दिया गया, सुमित अंतिल को दिया गया, प्रमोद भगत को दिया गया, कृष्ण नगर को दिया गया, मनीष को दिया गया, ओके, और मिताली राज को दिया गया, सुनील छेत्री को दिया गया और मनप्रीत सिंह को दिया गया, ओके। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर इनको नाम याद रख लीजिए, इनमें से एक और आ सकता है, इसको इसको नहीं दिया गया ऐसा भी पूछ सकता है अगले शिफ्ट में, ओके। अगला क्वेश्चन है पंचायती राज से संबंधित जो है किस अनुच्छेद के अंतर्गत। अच्छा, पंच एक क्वेश्चन बहुत बड़ा दिया था स्टूडेंट ने, बोला दो लाइन ढाई लाइन का क्वेश्चन था, सारी बातें पहले कर दी। उसके बाद पूछा गया कि पंचायती राज जो है किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है या किस अनुच्छेद में आता है, ओके। तो भारत का संविधान जो है के अनुच्छेद 40 में राज्यों को पंचायतों के गठन का निर्देश दिया गया था। कौन से अनुच्छेद में? 40 में निर्देश दिया गया था। जब 1993 में संविधान का अमेंडमेंट या संविधान संशोधन तिहत्तरवां ओके संशोधन नियम जो है 1992 करके जो है 1992 1993 में 1992 करके जो है संविधान करके पंचायती राज संस्था का संवैधानिक मान्यता इसको दी दी गई, ओके। तो ये जो है याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ओके। बहुत बार आया है, आपको नहीं पता होगा था लेकिन बहुत बार आया है। एक क्वेश्चन आया, क्वेश्चन पूछ रहा था, बहुत ही अगर हम बात करें तो डीपली क्वेश्चन है ये, लेकिन फिर भी आ, देखा जाए तो ये क्वेश्चन आना ही चाहिए। क्वेश्चन था दो से लेकर अठारह साल के बच्चों को कौन सी वैक्सीन लगाई गई, और ये पूछा गया था कि मई दो हज़ार, मई दो हज़ार इक्कीस का आई थिंक ऐसा करके कुछ पूछा गया था, ये भी क्वेश्चन बड़ा था। तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे 2021 में दो से लेकर अठारह साल के बच्चों पर जो क्लिनिक ट्रायल हो गया, उसके बाद इसकी जो है मंजूरी दिन मिलने के बाद ड्रग कंट्रोलर ऑफ जनरल यानी डीसीजीआई ने भारत बायोटेक वैक्स कोवैक्सीन जो है फॉर चिल्ड्रन को जो इस्तेमाल करने की मंजूरी दे दी थी, याद रखेंगे, ओके।
चलिए अगला क्वेश्चन है जैन धर्म के, जैन धर्म में तीर्थकर जो है किसे कहा जाता है? तीर्थकर। ओके, अब याद रखें तीर्थकर हमारे हमारे हमें पता है तीर्थकर कौन होते हैं, मतलब कोई जगह पर जाना घूमना, मतलब तीर्थ स्थल पर जाकर घूमना या तीर्थ स्थल पर जाना तो उसे तीर्थकर कहते हैं। अब जैन धर्म में तीर्थकर किसे कहते हैं, ये क्वेश्चन था। जैन धर्म में तीर्थकर यानी कि अरिहंत या जितेंद्र, इनके उपनाम भी हो सकते हैं, उप, उप, उपाधियाँ भी होती हैं। उन 24 व्यक्तियों के लिए प्रयोग किया जाता है जो स्वयं तप के माध्यम से, याद रखें उन 24 लोगों को यूज़ किया जाता है, उनकी, उनको दिया जाता है जो तप के माध्यम से आत्मज्ञान या केवल ज्ञान प्राप्त करते हैं, जो संसार सागर से पार लगने वाले तीर्थ की रचना करते हैं, वह तीर्थकर कहलाते हैं। ये बहुत ही अलग आंसर है इसका, जो हमें पता है उसके अकॉर्डिंग ये बहुत अलग तरीके का प्रश्न आंसर है ये, इसलिए बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझे लगता है वो गलत गलत भी लगाया और नहीं पता होगा जिसको। अगला क्वेश्चन है, शास्त्रीय भाषा भाषाओं जो है पहली बार कब इंट्रोड्यूस हुई या फिर इनको दर्जा जो है शास्त्रीय भाषा का कब दिया गया, इस प्रकार क्वेश्चन था। तो सबसे पहली जो भाषा आई थी हमारी वो आई तमिल। ओके, तमिल भाषा जो है 2004 में आई, संस्कृत है 2005 में, तेलुगु 2008 में, 2008 में कन्नड़ आई, फिर मलयालम आई, फिर उड़िया आई 2014 में। ओके, तो संस्कृत पर बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी हुई थी उस समय, लेकिन अगर देखा जाए तो यहाँ पर छः लैंग्वेज हैं जिनसे लगभग आपको पाँच से छः क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं यहीं से। ओके, तो प्लीज़ इससे अगर रिलेटेड कोई और क्वेश्चन है तो वो भी याद करिएगा। ओके, क्वेश्चन है फ्लेमिंग के बाएँ हाथ का नियम, दाएँ हाथ का नियम, दोनों रूल पूछे गए थे। तो यहाँ पर दाएँ हाथ का नियम जो है वो मैं बता देता हूँ, right hand rule in Hindi में जो है क्या है। ओके, इस नियम के अनुसार यदि धारा, ओके, धारावाही चालक को दाहिने हाथ से जो है इस प्रकार पकड़ने की कल्पना करें कि अंगूठा चालक के समानांतर रहे और यदि अंगूठे जो है अंगूठे द्वारा चालक में प्रवाहित धारा की दिशा व्यक्त होती है तो उंगलियों को उंगलियों का घुमाव जो है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में होता है। अब इससे रिलेटेड जो है आपसे क्वेश्चन पूछा था तो मैं इनके फिगर बता देता हूँ, इनके चित्र बता देता हूँ, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, नहीं हुआ तो। ओके, अगर हम बात करें बाएँ हाथ का नियम, राइट, ओके, आपका जो बाएँ हाथ का नियम है लेफ्ट हैंड और राइट हैंड, ओके, दोनों बता देता हूँ। बाएँ हाथ का नियम जो है अगर अंगूठा अंगूठा अगर बात करेंगे तो ये हमें बल यानी फोर्स का बताएगा, तर्जनी यानी क्षेत्र, तर्जनी यानी क्षेत्र की ओर बताएगा, एरिया की ओर बताएगा। माध्यम जो होगा हमें बताएगा किसका, धारा का जो माध्यम है, मीडियम है, वो आपको यहाँ पर बताएगा। ओके, ओके, ये देखिए इसका फिगर यहाँ पर बना हुआ है। अगर हम बाएं बात करें, बाएं हाथ का नियम अगर बात करते हैं तो ये अंगूठा यहाँ पर दिया गया है, ओके, तर्जनी दी गई है और माध्यम दिया गया है और बाएं हाथ दिया गया है। तो ये भी आप ध्यान रखें, ये क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन पूछा गया था आपसे। ओके, अगला क्वेश्चन था, एक फॉर्मूला था, फॉर्मूले में आपको रिएक्शन करानी थी और अमोनियम क्लोराइड की रिएक्शन बनानी बनानी थी। तो इस प्रकार की कुछ रिएक्शन बनेगी, आप ध्यान रखेंगे। थोड़ा सा इसमें अगर मुझे और पता चल जाता तो पूरी रिएक्शन में आती, लेकिन रिएक्शन आप जब देंगे तभी कंप्लीट होगी। अगला क्वेश्चन था प्रतिरोध का जो है, प्रतिरोध का जो है चिन्ह क्या होता है या उसका सिंबल क्या होता है। तो याद रखेंगे अगर हम बात करें इनको, जो ओम होता है हमारा, ओके, ओम जो होता है, ओके, इस प्रकार का जो ओम होता है उससे हम इसको नापते हैं। ओके, ओम का नियम भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपसे पाँच क्वेश्चन छः क्वेश्चन इसमें से पूछे गए, मैं पाँच छः क्वेश्चन नहीं बोलूँगा, लगभग जो ओम का नियम उसमें साथ दस क्वेश्चन पूछे गए, लेकिन उससे रिलेटेड जो है पाँच क्वेश्चन पूछे गए। अगर फुल तरीके से पूछा जाए तो दस क्वेश्चन है, लेकिन अगर मेनली क्वेश्चन है अगर प्रतिरोध से तो आपका पाँच क्वेश्चन है। ओके, तो ओम जो इसकी एसआई मात्रक है, आर जो है रेजिस्टेंस हम बोलते हैं, कैपिटल आर। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछा था जो कि आपको सिंबल दिया गया। क्वेश्चन है मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति किस अनुच्छेद के तहत होती है या कौन करता है। ये क्वेश्चन दोनों के दोनों क्वेश्चन स्टूडेंट दोनों ही अलग अलग क्वेश्चन पूछे थे, दोनों पूछे थे। तो याद रखेंगे भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं वो अनुच्छेद नंबर 217 के तहत भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करते हैं। किसकी सलाह पर करते हैं? राज्यपाल की सलाह पर करते हैं। संविधान में जो तीस न्यायाधीश और एक मुख्य न्यायाधीश होते हैं उनका प्रावधान किया गया। उच्चतम न्यायालय की सभी न्यायाधीशों की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा उच्चतम न्यायालय और राज्यपाल की ओके देख रेख में होती है और ये अनुच्छेद नंबर आर्टिकल नंबर 217 यहाँ पर जो है दिया गया है। ओके, अगला क्वेश्चन पूछा था रामनवमी जो है किस महीने में मनाई जाती है। हिंदी वाला अगर दिया गया है, ओके, अगर हिंदी वाला दिया गया है, हमारे हिंदी का दिया गया है, मास महीना दिया गया है, तो आप बोलेंगे चैत मास की शुक्ल पक्ष को नवमी मनाई जाती है। ओके, भगवान श्री राम का जन्म हुआ था। अब मुझे कमेंट करेंगे भगवान श्री राम का जन्म जो है कब हुआ था। ओके, तो ये 10 अप्रैल 2000 अभी अगर बात करें 2022 को जो है अभी मनाई गई। और अभी समझिएगा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर ये आप ध्यान रख रहे हैं क्या पढ़ रहा है क्या नहीं पढ़ रहा तो आप एक दो क्वेश्चन तो वैसे ही क्रैक कर लेंगे। क्वेश्चन इस प्रकार से आया था बायोलॉजी का कि लीवर कहाँ पर है। ओके, कपाल में कुछ क्वेश्चन आए थे कपाल के रिलेटेड थे, लेकिन वो क्लियर नहीं कर पाए तो समझ में नहीं आया। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा था कि जो लीवर है वो मनुष्य की बॉडी के किस साइड में है, लेफ्ट साइड में, राइट साइड में, कैसे है। ओके, तो यहाँ पर देखेंगे दाईं स्थिति में है। ओके, लेफ्ट साइड में होता है। ओके, राइट साइड में होता है, ओके। तो ये जो है आपको दिया हुआ यहाँ पर, ओके। तो ये सारी चीज़ आप देख लीजिएगा एक बार, आपको थोड़े से जो है चित्र भी देख लेने चाहिए क्योंकि चित्र में आपको बहुत सारी चीज़ें दिख जाती हैं, ओके। तो फ्रेंड आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा कि ये वीडियो जो है आप लोगों को पसंद आया होगा कि सारे क्वेश्चन जो हैं सही हैं, ओके, और हंड्रेड परसेंट करेक्ट हैं। अगर हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, मेरी मेहनत आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर नहीं किया प्लीज़ शेयर कर दीजिए, और नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करेंगे। और अगर इसकी पीडीएफ आपको चाहिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, और भी बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, ओके, फ्री ऑफ कॉस्ट। तो Online Free Study का टेलीग्राम ग्रुप है, ओके, Online Free Study लिखिएगा, स्टडी लिखेंगे तो डबल बाय लगाएंगे, बाकी सारी चीज़ एक साथ लिखिएगा। टेलीग्राम ग्रुप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा। तो thank you for watching this video, best आपके एग्जाम के लिए, आपके रिजल्ट के लिए।